बोलना बोलता क्यों नहीं तू अब है अल्ताफ? अपने आप को लीडर मानता लंदन में बैठ के।
देते रहो बेटा गालियाँ देते रहो तुम तुम्हारा जो दिल चाहे करो।
तू किस चीज का लीडर है? नशे के अंदर पड़ा रहता है तू किस चीज का लीडर है तू है? किस चीज का तू लीडर है भाई?
अरे भाई मैंने तुमसे तो कुछ नहीं कहा ना तुम क्यों?
तेरी वजह से कितने मासूम मरे हैं, कितने मासूम कराची को खा गया है तू। जिसके हाथों।
मैं क्या करूँ फिर यहाँ से बताओ।
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपने ये ऑडियो सुनी, ठीक है? ये महाजिर नरगिसियत की एक अजीम मिसाल है। यानी एक कारकुन इतने बड़े कायद जो लोगों का बाप बना बैठा था, उसको बता रहा है कि तेरी वजह से महाजिरों पे कितना जुल्म हो रहा है, तेरी वजह से महाजिरों को कितना नुकसान हो रहा है, तूने कितनी कत्ल गारतगरी की है। वो लीडर कह रहा है मैं क्या करूं। अच्छा, शराब के नशे में है इस वक्त, उसका लहजा बता रहा है कि वो अपने ज्यादा होश हवास में नहीं है, वरना कोई आम आदमी तो फोन रख देता। तो वो जो है कह रहा है मैं क्या करूं, और हकीकत यह है कि वो सच बोल रहा है, शराब के नशे में वो कुछ नहीं कर सकता। सिर्फ जब शराब नहीं पिया हुआ होता, रिकवर हो चुका था, सोबर होता है, तो टोपी पहन के, अंगूठी पहनकर और जनाब शाल वाल ओढ़कर जो है आके ड्रामेबाजी करता है, मेकअप वेकअप थोप कर। अच्छा, ये अजहर जदून नामी जो हकीकी के कारकुन है, इन्होंने बड़ी मुगल्लजात इनको सुनाई है, ठीक है, जो मैं समझता हूं दुरुस्त सुनाई है, इस शख्स का हक बनता है गालियां खाना। मगर इस कारकुन का जो लीडर है आफाक अहमद, उसने इस गालियां देने पर, अल्ताफ को गालियां देने पर उसको मुअत्तल कर दिया। वाह जी वाह, यानी अगर कारकुन गालियां दे उस लीडर को कि जिसने आपके अपने कई कारकुनान मरवाए हों, ठीक है, और आप मजबूरन बकौल आपके फौज के साथ आए और आपने उस लीडर के हजारों कारकुन मारे खुद, तो अपने कारकुनान का लहू बहाना जायज है, किसी को मुअत्तल नहीं करना और असलहा थमाते रहना, धमकियां देते रहना, ठीक है, और अगर कारकुन गाली दे दे तो उसको मुअत्तल कर देना। और कौम का यह हाल है कि वो जनाब आरिफ जो है कि प्रोफेसर हसन जफर आरिफ जो थे, उनकी तस्वीरें लगाकर और शेख रशीद की तस्वीर लगा कहते हैं देखो पंजाबियों के साथ यही अय्याशी, थाने के अंदर बैठे हैं मजे से और उनके साथ ये जुल्म। अबे बेगैरतो, कभी राशिद शरीफ का जिक्र कर दो जिसको किस बेदर्दी के साथ कीनिया में मारा गया है, वो भी पंजाबी है, ठीक है। पंजाबियों के साथ भी बेपनाह जुल्म होता है, बात है एस्टेब्लिशमेंट की, पंजाबी महाजिर की नहीं है। तुम्हारा जो नाजायज बाप है अल्ताफ, उसने पाकिस्तान के खिलाफ मोदी की यारी की है, दलाली की है, रॉ से पैसे लिए, जिसके सबूत उसके अपने लोग अनवर भाई और जनाब दीगर लोग बता चुके हैं। और इस वजह से आप जो है इताब में आते, मगर आपकी नरगिसियत है कि खत्म नहीं हो रही। बाहर निकलो इससे। पाकिस्तान के साथ रहते हुए, पाकिस्तान के अंदर रहते हुए अपने मुतालबात की, जायज मुतालबात की भरपूर आवाज लगाई जाए, मगर इस लंदन के मदारी से बचा जाए, इसको लानत भेजी जाए, तब कौम आगे बढ़ेगी। और कौम की अगर ये सुई अटकी रही, जो अटकी भी नजर आती है, कुछ नहीं होगा, जलील ख्वार हो गए।